इंटरनेट एक ऐसी जगह है जहाँ हमें अपने सारे सवालों के जवाब मिलते हैं। बस एक कीवर्ड और गूगल हमें सब कुछ बता देता है। ज्यादातर लोगों के लिए ये ऊपर ऊपर से दिखने वाला इंटरनेट ही उनकी दुनिया है। अपने बिल्स पे करना, अलग अलग वेबसाइट्स पर जाकर शॉपिंग करना, या फिर बहुत हुआ तो फ्री में गेम्स डाउनलोड करने के लिए वेबसाइट्स खोजना, हम सबके लिए बस यही इंटरनेट है। पर असल में इंटरनेट इससे भी कहीं ज्यादा बड़ा और गहरा है। इतना गहरा कि हमें इसकी पहुंच और इस पर हर दिन आने वाले लोगों के नंबर्स का अंदाजा भी नहीं है। पर रुकिए, इंटरनेट बस उतना ही नहीं है जितना हमें दिखाई देता है। जिस इंटरनेट को हम देख और एक्सेस कर पाते हैं वो है सरफेस वेब। इस पर आपको सारी काम की वेबसाइट्स जैसे कि अमेजॉन, ईबे, इंस्टाग्राम, ट्विटर वगैरह मिल जाएंगी। पर इंटरनेट के कुछ हिस्से ऐसे भी हैं जिन्हें ना तो हम किसी सर्च इंजन से एक्सेस कर सकते हैं और ना ही कोई वेबसाइट ओपन कर सकते हैं। इंटरनेट के इस बाकी बचे हुए हिस्सों को दो भागों में बांटा गया है, जिन्हें कहते हैं डीप वेब और डार्क वेब। जहां डीप वेब हमारे आपके जैसे आम लोगों की पहुंच से इसलिए दूर रखा जाता है ताकि किसी भी तरह की कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन लीक ना हो सके, जैसे कि government databases, financial records, medical databases, scientific reports, secret corporate information या फिर गवर्नमेंट्स के बीच होने वाला कम्युनिकेशन। पर डार्क वेब ये इंटरनेट का वो अंधेरा और डरावना कोना है जो अपने नाम की तरह ही भयानक है। डार्क वेब इंटरनेट का वो हिस्सा है जिसकी गहराई और असल रीच के बारे में किसी को नहीं पता। ये प्राइवेट इंडिविजुअल्स के बनाए हुए सीक्रेट नेटवर्क्स का एक जाल जैसा है जहां हर तरह की इलीगल और इमॉरल एक्टिविटीज होती हैं और दुनिया की हर बुरी चीज की तरह ही डार्क वेब का कवरेज भी बहुत बड़ा है। इस दुनिया में होने वाली हर वो एक्टिविटी जिसका मकसद आम लोगों को नुकसान पहुंचाना और उनसे फायदा उठाना होता है, उसके तार हर बार डार्क वेब से ही जुड़े मिलते हैं। फिर चाहे वो जबरदस्ती ऑर्गेनाइज किए हुए इनऑर्गेनिक पॉलिटिकल प्रोटेस्ट हो, टेररिज्म के लिए दी जाने वाली फंडिंग हो, ड्रग ट्रेड हो या फिर ह्यूमन ट्रैफिकिंग, डार्क वेब पर यह सब होता है। डार्क वेब और डीप वेब मिलाकर इंटरनेट का 95% हिस्सा बनाते हैं और हमें लगता है कि सामने दिखाई देने वाला 5% सरफेस वेब ही इंटरनेट है।
खैर, मैं अभी जिस बारे में बात करने वाला हूं उससे पहले मैं आप सभी को कुछ वार्निंग्स देना चाहूंगा। पहली वार्निंग ये कि 18 साल से कम के लोग इस वीडियो को यहीं बीच में छोड़ दें, वरना उनके दिमाग पर इसका गलत असर भी पड़ सकता है। और दूसरी वार्निंग ये कि अगर आप 18 साल से ऊपर हैं तब भी आगे बढ़ने से पहले जरा सोच लीजिएगा, क्योंकि आगे की कहानी काफी डिस्टर्बिंग होने वाली है। और हां, अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो ये वीडियो देखने के बाद आप शायद उनकी सेफ्टी और सिक्योरिटी को लेकर और भी ज्यादा सीरियस हो जाएंगे। ये दो लड़कियां थीं, एंजल और लवली। ये इन लड़कियों के निकनेम्स थे और इन दोनों लड़कियों के मुताबिक पीटर इनका मास्टर था, ना बॉयफ्रेंड ना हस्बैंड, सिर्फ मास्टर। यानी वो इनके साथ जब दिल चाहे कुछ भी कर सकता था। और इन लड़कियों को पीटर ने कुछ इस तरह से अपने बस में किया हुआ था कि वो पीटर को कभी मना नहीं कर पाती थी। पीटर इन दोनों लड़कियों के साथ मालाबले में रहता था और उसके दिमाग में एक बिजनेस आइडिया था। ये आइडिया था डार्क वेब पर मूवीज बनाने का। ये कहानी है उस वक्त की जब डार्क वेब के अंधेरों से निकलकर एक राज सबके सामने आ गया था। ये राज था Peter Scully का। पीटर जेराल्ड स्कली एक ऑस्ट्रेलियन सिटीजन था जिसने Australia में ही 2.6 मिलियन डॉलर का एक फ्रॉड किया था। Australia में जब पीटर मेलबर्न में रहता था तो उसके सारे ही नेबर उससे दूरी बनाकर रहते थे। उनके हिसाब से Peter Scully नॉर्मल नहीं था। उसने अपने बीवी बच्चों को पहले ही छोड़ दिया था और यहां Australia में वो अपनी एक शुगर बेबी या फिर सीधे सीधे कहें तो कॉन्ट्रैक्टेड गर्लफ्रेंड के साथ रहता था। पुलिस ने जब उसका बैकग्राउंड चेक किया तो उन्हें पता चला कि उसने इससे पहले भी बहुत से स्कैम्स को अंजाम दिया था। नतीजतन ऑस्ट्रेलियन पुलिस ने पीटर पर 117 चार्जेस लगाए। इससे पहले कि पीटर को उसके गुनाहों की सजा मिलती, वो भागकर फिलीपींस में मनीला आ गया। पर यहां आने के बाद भी Peter Scully ने अपने उल्टे काम जारी रखे और वो इतना नीचे गिर गया कि शायद खुद शैतान ने भी किसी इंसान से इसकी उम्मीद नहीं की होगी। फिलीपींस आने के बाद भी पीटर का गैर कानूनी कामों से जुड़ाव जारी रहा और उसकी मुलाकात एक दिन एक कॉल गर्ल या फिर एस्कॉर्ट से हुई जिसका नाम था कार्मेन एन अल्वारेज। पीटर अक्सर कार्मेन की सर्विसेज लेता रहता था और धीरे धीरे वो उसका रेगुलर कस्टमर बन गया। पर कार्मेन को नहीं पता था कि पीटर के दिमाग में क्या चल रहा था।
पीटर धीरे धीरे कार्मेन की साइकी पर हावी होता जा रहा था और कार्मेन जैसे खुद को खोती जा रही थी। पीटर न सिर्फ़ कार्मेन को मारता पीटता, बल्कि उसके साथ सेक्सुअल टॉर्चर भी करता। पीटर ये टॉर्चर इतने अजीब और नए नए तरीकों से करता था कि उनके बारे में सिर्फ़ बात करने भर से ही शायद यूट्यूब ये चैनल डिलीट कर सकता है। कार्मेन पीटर के सामने इतनी मजबूर हो गई थी कि वो मानसिक तौर पर उसकी गुलाम बन चुकी थी और उसके अंदर पीटर को किसी भी बात के लिए मना करने की हिम्मत नहीं बची थी। ये एक तरह का मेंटल ट्रॉमा और फटीग से बना हुआ एक बॉन्ड था, जिसकी वजह से कार्मेन पीटर के कहने पर कुछ भी कर सकती थी। कुछ भी। शायद इसका कारण यह था कि किसी की विल पावर और उसकी मोरालिटी को तोड़ने में पीटर को महारत हासिल थी। वो ऐसा कैसे कर पाता था कोई नहीं जानता, पर वो स्टेप बाय स्टेप सिस्टमैटिकली ऐसा कर पाने में सक्षम था। लोगों के दिमाग के अंदर घुसना और उन्हें मैनिपुलेट करना पीटर के लिए बहुत आसान था। और पीटर का कार्मेन को दिया हुआ निकनेम था एंजल। इसके बाद पीटर ने एक और एस्कॉर्ट को अपने साथ जोड़ा, जिसका असली नाम था लिजेल मार्गालो कास्ताना। इसे पीटर ने निकनेम दिया लवली। पीटर की बाकी स्लेव्स में से ये दोनों उसकी बहुत ही खास थीं और उसके किए गए हर गलत सही काम में वो उसका साथ देती थी। अब तक ये दोनों लड़कियाँ पीटर के साथ नहीं रहती थीं, पर पीटर ने उन्हें इसके लिए भी मना लिया था। पीटर ने कहा कि अब वो मालाबले में साथ ही रहेंगे। पीटर का कहना था कि वो तीनों मिलकर वहाँ एक नया बिज़नेस शुरू करने वाले हैं, पर उस वक्त एंजल और लवली दोनों को ही नहीं पता था कि यह बिज़नेस आखिर क्या होने वाला था। पर पीटर के शैतानी दिमाग में बड़ी ही भयानक चीज़ें चल रही थीं। मालाबलय पहुँचने पर उसने एंजल और लवली को बताया कि वो अब शॉर्ट मूवीज़ बनाएँगे, जिन्हें वो डार्क वेब पर बेचकर लाखों डॉलर कमा सकते हैं। पर इसमें डराने वाली बात यह थी कि पीटर हर्ट कोर नाम के एक जॉनरा की मूवीज़ बनाने जा रहा था। मैं जानता हूँ कि आप में से ज़्यादातर लोगों को नहीं पता होगा कि हर्ट कोर क्या होता है, पर इसकी सबसे सही परिभाषा आपको आइलीन ऑर्म्सबी की बुक द डार्केस्ट वेब में मिल जाएगी। इसकी परिभाषा ही इतनी एक्सप्लिसिट है कि मैं उसे बोलकर नहीं बता सकता। ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसकी डेफिनेशन के मुताबिक।
Peter Scully hardcore genre की मूवीज का अब एक डायरेक्टर बन चुका था और उसकी मूवीज की डिमांड डार्क वेब पर बहुत ही तेजी से बढ़ गई थी। और जिस डार्क वेब की वेबसाइट पर पीटर की मूवीज बिकती थी, उसका नाम था heart to the core. Peter समझ चुका था कि इस तरह की मूवीज की डिमांड डार्क वेब पर है और वो इन्हें बेचकर काफी पैसे कमा सकता था, और इसीलिए उसने अपना एक प्रोडक्शन हाउस बनाया जिसका नाम उसने रखा no limits fun. I am sure इस नाम से आप समझ ही गए होंगे कि इस बैनर के नीचे किस तरह की मूवीज बनती होंगी। पर बात यहां खत्म नहीं होती, क्योंकि अपनी दोनों स्लेव्स एंजल और लवली को पीटर ने एक बहुत ही जरूरी काम दे रखा था, जो था छोटे बच्चों को बहला फुसलाकर उसके घर तक लाने का। ये वो बच्चे थे जिनके पास ठीक से ना तो खाने को था और ना ही पहनने के लिए ठीक ठाक कपड़े। ये वो बच्चे थे जिनके माँ बाप के पास उन्हें पालने के लिए पैसे नहीं थे, और ये वो बच्चे भी थे जिनके गायब हो जाने से किसी को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला था, ना तो उनके आसपास रहने वाले लोगों को और ना ही पुलिस को। एंजल और लवली इस तरह के बच्चों के माँ बाप से झूठे वादे करते थे कि वो इन बच्चों को एक अच्छी जिंदगी देना चाहते हैं, पर सच्चाई ठीक इससे उल्टी थी। कई लोगों ने तो इन्हें अपने बच्चे सिर्फ इसलिए दे दिए ताकि उन्हें भरपेट खाना मिल सके। जब ये बच्चे पीटर के घर पर आ जाते तो पीटर उन्हें आगे की जाने वाली एक्टिविटीज के लिए ग्रूम करता था, और उसकी शुरुआत होती थी उन छोटे छोटे तीन चार साल के बच्चों को पॉर्न दिखाने से। वो उनके साथ बैठकर उन्हें समझाता था कि इस तरह की वीडियोस में क्या चल रहा है और ये लोग वीडियो में क्या कर रहे हैं। अगर कोई बच्चा इसके लिए मना करता तो पीटर उसे जबरदस्ती पकड़कर बैठ जाता और उन्हें जबरदस्ती ये वीडियोस दिखाता। वो बच्चे चाहे रोते या फिर मदद के लिए चिल्लाते, ना तो उनकी चीखें उस घर से बाहर जा पाती और ना ही उन्हें कोई बचाने आता। एंजल और लवली के लाए हुए इन्हीं बच्चों में से दो लड़कियां, जिनकी उम्र नौ और बारह साल थी, इन्हें पीटर ने पांच दिन तक सेक्सुअली और फिजिकली टॉर्चर किया। इस बीच पीटर उनके साथ सेक्सुअल एक्टिविटी में भी इन्वॉल्व हुआ और वो हर दिन उनसे घर के बैकयार्ड में एक गड्ढा खुदवाता था।
एक एक दिन करके वो गड्ढा काफ़ी बड़ा हो गया और पीटर ये सब भी रिकॉर्ड करता रहा। पीटर ने उन्हें इंसान नहीं समझा, बल्कि किसी मांस के लोथड़े की तरह इस्तेमाल किया। जैसे उसका दिल चाहा, वैसे। पांचवी रात पीटर ने उन दोनों लड़कियों को बहुत ज़्यादा शराब पिलाई। ये शराब इतनी ज़्यादा थी कि वो अपने होश खो बैठी। और जब उन लड़कियों की नींद खुली तो वो उसी गड्ढे में दफन थी। पर एंजल, उसे शायद शक था कि वो लड़कियाँ ज़िंदा थीं। उसने पीटर से इस बारे में बात की और उन लड़कियों को बाहर निकाला। वो दो बच्चियाँ पिछले पाँच दिनों से अपनी ही कब्र खोद रही थीं। पीटर ने अब तक घटा सब कुछ रिकॉर्ड किया था और इसे उसने एक मूवी की शक्ल देकर डार्क वेब पर खूब बेचा। हर बायर जो कि हर्ट टू द कोर नाम की इस वेबसाइट पर आता था, वो पीटर की एक एक वीडियो के लिए कई हज़ार डॉलर्स देने को तैयार था। वो लड़कियाँ बच गई थीं और पीटर के दिमाग में अब आगे की प्लानिंग चलने लगी थी कि वो इनके साथ और क्या क्या कर सकता है। पर एंजल न जाने कैसे उसे उन लड़कियों पर तरस आ गया और उसने उन बच्चियों के हाथों की रस्सियाँ खोलकर उन्हें भगा दिया। उसने ऐसा इसलिए किया था क्योंकि पीटर ने उन लड़कियों को डॉग लीश से और चेन से बांधा हुआ था और एंजल से यह सब देखा नहीं जाता था। पीटर के चंगुल से निकलते ही वो लड़कियाँ सीधा अपने मां बाप के पास पहुँची और उन्हें सब कुछ बताया। उनके मां बाप ने पुलिस में पीटर की शिकायत की और पुलिस सीधा पीटर के घर पहुँची। पर उसके घर पर सिर्फ़ एंजल ही थी, क्योंकि पीटर और लवली वहाँ से भाग चुके थे। एंजल ने पुलिस को पीटर के वहशीपन और उसके डार्क वेब के बिज़नेस के बारे में सब कुछ बता दिया। पर पुलिस पीटर का कुछ बिगाड़ नहीं पाई, क्योंकि पीटर उन्हें मिला ही नहीं। पुलिस ने नो लिमिट्स फन उस प्रोडक्शन हाउस को तो अपने हिसाब से बंद कर दिया था, पर उन्होंने डार्क वेब के इस घिनौने सच को अभी सिर्फ़ छुआ भर था। अभी तो ऐसा बहुत कुछ था जो उनके लिए जानना बाकी था। पीटर लवली के साथ फरार था और अपने इस नए बिज़नेस को चलाने के लिए उसे तलाश थी कुछ और शिकारों की। इस बार लवली पीटर के लिए तीन और लड़कियाँ लेकर आई। इनके नाम थे बारबी, उम्र बारह साल, लीजा उम्र ग्यारह साल और डेजी, उम्र सिर्फ़ अट्ठारह महीने।
पीटर का यह हवस और मौत का नंगा नाच एक बार फिर जोर पकड़ चुका था। वो बारबी को, जो कि उम्र में उन सबसे बड़ी थी, उससे जबरदस्ती बाकी दो लड़कियों को टॉर्चर कराता था और उसे रिकॉर्ड करता था। और यहीं से उजागर हुआ था डार्क वेब का वो सच, उसका वो गंदा चेहरा जिसे जानकर दुनिया भर के लोग हैरान रह गए थे। डेजीज डिस्ट्रक्शन। लोगों को अपनी आंखों कानों पर यकीन नहीं हुआ था कि कोई इंसान ऐसा कैसे कर सकता था। कोई बलात्कारी भी इस तरह के वहशीपन को अंजाम नहीं देता। मैं खुशकिस्मत हूं कि मैंने इस वीडियो को नहीं देखा और ना ही मेरा ऐसा कुछ करने की कोई इच्छा है, पर मैंने इसके डिटेल्स पढ़े हैं। अगर आप में से किसी के अंदर ये वीडियो देखने की उत्सुकता जाग रही है तो मैं आपसे यही कहूंगा कि आप शायद अंदर से बहुत ही घटिया इंसान होंगे, और अगर आप वैसे नहीं हैं तो इस वीडियो को देखने का ख्याल भी अपने मन में मत लाइएगा और किसी भी कारणवश इंटरनेट पर इसे बिल्कुल भी सर्च मत कीजिएगा। अगर आप डार्क वेब पर ऐसा कुछ देखते या फिर खरीदते हुए पकड़े गए तो दुनिया का कोई वकील आपको बचा नहीं सकता। आप अपनी स्क्रीन पर इस वीडियो की डिटेल्स को पढ़ सकते हैं। इस वीडियो में डेजी के साथ जो भी बुरा हुआ था वो लिजेल यानी लवली ने पीटर के इशारे पर किया था और इसलिए उसका जुर्म भी सबसे ज्यादा लिजेल के सर पर ही था। पीटर वीडियो में सिर्फ तभी दिखाई दिया जब वो खुद डेजी को अब्यूज कर रहा था। बाकी वक्त वो कैमरा ही ऑपरेट करता रहा। इस बीच पीटर लगातार नई वीडियोस क्रिएट करके उन्हें हजारों डॉलर्स में बेच रहा था और उसके कस्टमर्स दुनिया भर से थे जो ये गंदगी देखने के लिए उसे हजारों डॉलर देने को तैयार भी थे। पर कहते हैं ना कि भगवान के घर देर है अंधेर नहीं। एक आदमी था जिसने जोश में आकर अपने होश खो दिए और उससे एक गलती हो गई। हर्ट टू द कोर इस वेबसाइट का एक ओनर था, लक्स। ये था साल 2012। अभी तक पीटर की सारी वीडियोस इस वेबसाइट पर सिर्फ पेड कस्टमर्स के लिए ही अवेलेबल थी, पर लक्स ने डेजीज डिस्ट्रक्शन को खरीदकर अपनी वेबसाइट पर ओपनली पोस्ट कर दिया और वहां से ये वीडियो वायरल हो गई। ये वीडियो अब पेड कस्टमर्स के अलावा दुनिया भर में हर उस इंसान के पास पहुंच चुकी थी जिसके पास डार्क वेब का एक्सेस था।
पर हर्ट टू द कोर इस वेबसाइट का जो ओनर था, लक्स, अभी तक लक्स की सही आइडेंटिटी के बारे में किसी को कोई जानकारी नहीं थी। पर यह वीडियो पोस्ट करते ही उसकी असल आइडेंटिटी के बारे में सबको पता चल गया। पुलिस और अथॉरिटीज को अपनी आँखों पर यकीन नहीं हो रहा था। उन्हें समझ ही नहीं आ रहा था कि ये लोग जो ऐसी वीडियोस बनाते हैं या फिर उन्हें देखते हैं, उन्हें वो इंसान माने या फिर कुछ और। ये घिनौना सच जमीन फाड़ कर बाहर आ चुका था और इसके साथ ही डार्क वेब के कई और सीक्रेट्स भी। पुलिस ने बिना देर किए सीधा Peter Scully के घर पर छापा मारा और उसे गिरफ्तार कर लिया। ये रही उसकी वीडियो। पुलिस ने पीटर और लिजल के बयानों को रिकॉर्ड किया और उन पर केस चलाया, पर लिजल छूट गई। पुलिस का कहना था कि उनके पास लिजल को दोषी करार देने के लिए पूरे सबूत नहीं है, जबकि लिजल हर वीडियो में बिल्कुल साफ दिखाई दे रही थी। हो सकता है यह उसके सरकारी गवाह बनने का इनाम हो, पर यह कहानी अभी भी खत्म नहीं हुई थी। Peter Scully जेल में था और उसका ट्रायल चल रहा था, पर अब भी उसके बैंक अकाउंट में हजारों डॉलर हर दिन आ रहे थे। उसकी बनाई वीडियोस अब भी डार्क वेब पर बिक रही थी। शायद ऐसा इसलिए था क्योंकि पीटर का केस खुलने के बाद उसके बारे में सारी दुनिया को पता चल चुका था और कुछ डिरेंज्ड और घटिया लोग शायद उसकी बनाई हुई उन घटिया मूवीज को देखना चाहते थे। डेजी जिंदा थी और उसे रेस्क्यू कर लिया गया था, पर अपनी आगे की जिंदगी डेजी के लिए आसान नहीं थी, क्योंकि उसके दिमाग पर जो खराब असर पड़ा था उससे वो तो क्या, कोई भी आम इंसान कभी उबर नहीं सकता। पर पीटर के बैंक अकाउंट में आने वाले वो पैसे सिर्फ उसकी खुद की बनाई मूवीज से नहीं आ रहे थे। पर्दे के पीछे एक और नया और घिनौना खेल शुरू हो चुका था। अपनी गिरफ्तारी के बाद लिजल जैसे गायब सी हो गई थी और अगले दो सालों तक उसका कुछ पता नहीं चला। ऐसा इसलिए था क्योंकि लिजल ने अपनी पहचान बदल ली थी और उसका नया नाम था शैनन कार्पियो। ये नई लिजल यानी कि शैनन कार्पियो एक फिटनेस इन्फ्लुएंसर बन चुकी थी और उसने एक फ्रेंच आईटी मिलियनेयर से शादी कर ली थी। वो मिलियनेयर कौन था, इसके बारे में पुलिस रिकॉर्ड्स में कोई जानकारी नहीं है। पर एक अजीब बात यह है कि शादी के बाद भी शैनन गैर मर्दों के साथ डेट पर जाती थी। शायद उसके पति को इस सबसे कोई ऐतराज नहीं था। यह सब कुछ भी शैनन ने कबूल किया था।
वो अपने फेसबुक पेज पर फिटनेस से रिलेटेड कंटेंट पोस्ट करती थी और अपने फॉलोअर्स से लगातार टच में भी रहती थी। उसके पास जिम्स और बड़े बड़े ब्रांड्स की स्पॉन्सरशिप्स थी और उसकी ज़िंदगी में पैसे और शोहरत की कोई कमी नहीं थी। ये फेसबुक पेज अब भी एग्जिस्ट करता है। इस सब में चौंकाने वाली बात यह है कि अपनी फेसबुक फोटोज में आपको शैनन या लिजल के चेहरे पर जरा भी पश्चाताप या फिर शर्मिंदगी नहीं दिखाई देगी। वो इस तरह से अपनी ज़िंदगी जी रही थी जैसे उसके अतीत का वो काला पन्ना कभी वजूद में था ही नहीं। पर शैनन ने एक और घिनौना काम किया था। उसने अपने और पीटर के रिश्तों को कभी छुपाया नहीं। वो बड़ी शान से सबको बताती थी कि Peter Scully नाम का राक्षस उसका बॉयफ्रेंड था। पर अब आया साल 2017। पुलिस ने शैनन कार्पियो को गिरफ़्तार कर लिया और इस बार उनके पास पक्के सबूत भी थे। चौंका देने वाली बात यह थी कि पुलिस की शैनन को गिरफ़्तार करने की वजह अब भी वही थी, जिसकी वजह से वो पिछली बार गिरफ़्तार हुई थी। शैनन अब भी नो लिमिट्स फन के लिए वीडियोस क्रिएट कर रही थी और पिछले दो सालों में उसने आठ बच्चों को अपना शिकार बनाया था, जिनकी उम्र एक साल से तेरह साल के बीच थी। इन सभी बच्चों की वीडियोस डार्क वेब पर बेची गई थी और शायद अब भी डार्क वेब के किसी कोने या फिर किसी राक्षस की पर्सनल हाई ड्राइव में ये वीडियोस मौजूद होंगी। और इस बार लिजेल बचने वाली नहीं थी। उसने पुलिस को अपने और पीटर के किए गए हर गुनाह के बारे में बताया। No limits fun, hurt to the core, dark web, उसने सब कुछ कबूल किया और उसने पुलिस को उन दोनों के हाथों मारे गए कुछ बच्चों की लाशों के बारे में भी बताया, जिन्हें उन्होंने अपने घर में ही अलग अलग जगह पर दफनाया हुआ था। पर Peter Scully वो अब भी नो लिमिट्स फन को ओन करता था और वो जेल में बैठे बैठे ही नोट छाप रहा था। पर सवाल यह उठता था कि Peter Scully जेल में रहते हुए भी लिजेल मार्गेलो के टच में कैसे था? कौन था जो उसे वहाँ भी बाहरी दुनिया से पूरी कनेक्टिविटी ऑफ़र कर रहा था? Peter Scully फेसबुक, व्हाट्सएप और स्काइप के ज़रिए अब भी लिजेल या फिर शैनन से जुड़ा हुआ था। Peter Scully के इस बिज़नेस में शैनन के साथ और भी आठ लोग जुड़े हुए थे, यानी ये कुल मिलाकर दस लोग थे। इनमें पहले नाम आता है मारिया डॉर्थी का। मारिया छोटे बच्चों को पकड़कर उन्हें अब्यूज करती थी और इस एक्टिविटी को वो लाइव स्ट्रीम करती थी। मारिया ने अरेस्ट होने के बाद ये राज खोले, पर उसे सिर्फ़ नौ साल की सजा हुई। दूसरा नाम था अलेक्जेंडर लाओ। अलेक्जेंडर एक कैब ड्राइवर था और वो सिर्फ़ अपने पैसेंजर्स को ही नहीं, बल्कि पीटर के सारे विक्टिम्स को एक जगह से दूसरी जगह ले जाता था।
अरेस्ट होने के बाद अलेक्जेंडर को भी सिर्फ़ नौ साल की ही सजा हुई। तीसरा नाम था क्रिश्चियन योहान। यह आदमी भी कम कमीना नहीं था, क्योंकि उसने एक छोटे बच्चे को Peter Scully को सिर्फ़ 1800 डॉलर्स में बेच दिया था। पुलिस क्रिश्चियन को कभी पकड़ नहीं पाई। चौथा नाम था हैनियल डे ओलिवेरा का। यह एक डॉक्टर था जो कि इन सब में पीटर की मदद करता था। उसे मेडिसिन की अच्छी नॉलेज थी और वो पीटर को सलाह देता था कि उसे छोटे बच्चों को कौन सी ड्रग्स देनी चाहिए, जिससे वो अपनी वीडियोस को आराम से शूट कर सके। पर इस सब के अलावा हैनियल नो लिमिट्स फन में एक प्रोड्यूसर भी था, यानी इस क्राइम सिंडिकेट में वो एक फाइनेंसर की भूमिका में था। गिरफ्तारी के वक्त हैनियल की उम्र केवल 29 साल थी और उसके पास से बच्चों की सैंतीस हज़ार फोटोज और 700 वीडियोस बरामद किए गए थे। हैनियल पीटर के साथ तब से काम कर रहा था जब वो मेडिकल स्कूल में था, यानी तब वो एक प्रोफेशनल डॉक्टर बना भी नहीं था। उसका काम था इन सभी अपराधियों को यह सिखाना कि छोटे बच्चों पर ड्रग्स कैसे यूज़ किए जाएँ, जिससे वो ज़िंदा भी रहें और उनके काम भी कम से कम परेशानी में निपट जाएँ। पांचवा नाम था मार्शल रस्क। मार्शल एक कनेडियन सिटीजन था और वो अक्सर फिलीपींस आता रहता था। मार्शल ने लिजल को कई बार बहुत ही बड़ी रकम ट्रांसफ़र की थी, क्योंकि उसे कुछ स्पेशल वीडियोस देखनी थी, जो कि उसकी पसंद के हिसाब से बनाई गई थी। वो लिजल को अब्यूज के तरीके समझाता था और लिजल ऐसा करने में जरा भी नहीं हिचकती थी। मार्शल की एक्सपर्टीज थी डार्क वेब और आईटी, और उसे डिजिटल ट्रेसेस यानी सबूत मिटाने में महारत हासिल थी। पुलिस ने 2019 में मार्शल को अरेस्ट तो कर लिया, पर उसके पास से मिली कई हार्ड ड्राइव्स को वो कभी ओपन ही नहीं कर पाए। उसकी वो हार्ड ड्राइव्स बहुत ही टफ इंक्रिप्शन से लॉक की हुई थी। पुलिस मार्शल तक सिर्फ़ और सिर्फ़ अपने कुछ इन्फॉर्मेंट्स यानी खबरियों की वजह से ही पहुँच पाई थी। उन खबरियों ने पुलिस को बताया कि मार्शल एक बीमार मेंटालिटी का मालिक है और उसने उस खबरी को अपनी बेटी को बिना कपड़ों के देखने के लिए एक हज़ार डॉलर दिए थे। पुलिस की दूसरी इंफॉर्मेंट थी एक औरत। इस औरत को भी मार्शल ने अपनी बेटी एक रात के लिए देने के बदले दो हज़ार डॉलर दिए थे। एक तीसरा इंफॉर्मेंट, उसने पुलिस को बताया कि मार्शल ने उसकी चौदह साल की बेटी के साथ डेट पर जाने के लिए उसे सौ डॉलर दिए थे।
इसके अलावा भी कई और इन्फॉर्मेंट्स पुलिस के पास आए, जिन्होंने बताया कि वो मार्शल के स्लेव्स थे। मैंने यहाँ पर स्लेव्स के पहले एक शब्द को जानबूझकर मिस कर दिया है, क्योंकि मुझे यह बोलना अच्छा नहीं लगा, पर यह सच है। इन इन्फॉर्मेंट्स ने पुलिस को बताया कि मार्शल के पास दो अपार्टमेंट्स थे। एक में वो अपनी बीवी के साथ रहता था और दूसरे में वो अपने इन स्लेव्स को रखता था। इन सभी इन्फॉर्मेंट्स ने मार्शल से पैसे लिए थे। ये इन्फॉर्मेंट्स जिन्होंने पुलिस को मार्शल की करतूतों के बारे में बताया था, वो भी मार्शल के इस गुनाह में बराबर के हिस्सेदार थे और वो कोई दूध के धुले नहीं थे। पर इससे भी ज़्यादा परेशान करने वाली बात है मार्शल की सेक्सुअल फैंटेसी, जिसके बारे में उसने पुलिस को बड़े आराम से बता दिया। मार्शल चाहता था कि वो किसी घर में ज़बरदस्ती घुसे और वहाँ उसे एक छोटी बच्ची मिले, जिसके साथ मार्शल जो मन में आए वो करे। मार्शल चाहता था कि वह बच्ची उससे लड़े और उसे रोकने की कोशिश करे। मार्शल को इसमें मज़ा आता था। पर इस सब के बावजूद पुलिस ने मार्शल को सबूतों के अभाव में छोड़ दिया। इसका कारण यह था कि पुलिस मार्शल की हार्ड ड्राइव्स को कभी ओपन ही नहीं कर पाई और पुलिस के सामने दिया हुआ स्टेटमेंट कोर्ट में माना नहीं जाता। कनाडा की पुलिस ने मार्शल को कन्विक्ट करने के लिए फिलीपाइंस पुलिस से भी सबूत मांगे, पर उन्होंने इसके लिए साफ़ मना कर दिया। मार्शल आज भी कनाडा में आज़ाद घूम रहा है। उसकी उम्र इस वक्त साठ बासठ के आसपास होनी चाहिए और वो अब भी कनाडा में अपनी तीस साल की फिलिपिनो वाइफ, यानी अपने से तीस साल छोटी औरत के साथ बड़े आराम से रह रहा है। अब बचे बाकी के तीन नाम। इन तीनों के बारे में किसी को कुछ नहीं पता, क्योंकि इनके नाम कभी पब्लिक किए ही नहीं गए। ये लोग कौन हैं, क्या करते हैं, कोई नहीं जानता। क्या ये स्पाइस थे, सीआईए एजेंट, या फिर कोई हाई वैल्यू फिलिपिनो अथॉरिटीज, मुझे नहीं पता। Peter Scully और लेजेल मार्गलो पर सारे चार्जेस 2018 में फ़ाइल किए गए थे और 2022 में इन दोनों को एक सौ उनतीस साल की कैद की सजा दी गई। फिलीपींस की आम जनता और दुनिया भर के कई लोगों ने, जिनमें पुलिस वाले भी शामिल थे, उन्होंने Peter Scully की डेथ पेनल्टी की मांग की। वो चाहते थे कि पीटर को एक फायरिंग स्क्वाड गोलियों से भून दे, पर ज़ाहिर था ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि कोर्ट चाहता था कि पीटर हर दिन अपने गुनाहों को याद करे और अपने किए हुए की सजा जेल में काटे। पर अभी इस कहानी की एक और गुत्थी सुलझना बाकी है।
यह है वो website, hurt to the core. Police और आईटी एक्सपर्ट्स ने जब अपनी जांच का दायरा बढ़ाया तो उन्हें पता चला कि इस वेबसाइट पर सिर्फ छोटे बच्चों के साथ ही नहीं बल्कि जानवरों के साथ भी अब्यूज किया जाता था। डार्क वेब पर इसकी काफी डिमांड थी। आपको लक्स याद है ना, हर्ट टू द कोर का क्रिएटर। उसने इस वेबसाइट पर एक चैट रूम भी बनाया था। यहां ये सारे वहशी दरिंदे इन वीडियोस के बारे में डिस्कशन करते थे और डिटेल्स में वीडियोस का रिव्यू भी देते थे। उन्हें अपने जैसे लोगों से बात करना पसंद था। वो एक दूसरे को वीडियोस और मूवीज रेकमेंड करते थे, ठीक उसी तरह जैसे आप अपने दोस्तों को किसी नई हॉरर या फिर एक्शन मूवी का सजेशन देते हैं। पुलिस ने जब इस वेबसाइट की जांच गहराई से की तो उन्हें पता चला कि इसका क्रिएटर जरूर ही मेलबर्न के किसी इलाके में रहता था। मेलबर्न पुलिस ने एक पर्टिकुलर घर को सर्वेलेंस पर ले रखा था और घर में रहने वाले एक कपल और उनके एक बेटे बेटी पर उनकी नजर थी। ऑस्ट्रेलियन इन्वेस्टिगेटर क्रिस्टीन स्टैफोर्ड ने इस केस को लीड किया था और उन्हें यकीन था कि इस वेबसाइट का ओनर इन वीडियोस को खुद नहीं बना रहा था, बल्कि वो इन्हें आउटसोर्स कर रहा था। जब पुलिस को कुछ सुराग मिले तो उन्होंने इस घर पर छापा मारा और उन्हें पता चला कि घर में रहने वाला वो जवान लड़का ही लक्स था। उस लड़के का नाम था Matthew David Graham. Matthew Graham एक कॉलेज स्टूडेंट था जो कि नैनोटेक की स्टडीज कर रहा था, पर मैथ्यू अपनी यूनिवर्सिटी कभी-कभी ही जाता था। वो सारा वक्त बस अपने लैपटॉप पर ही काम करता रहता था। उसका सपना था एक हार्डकोर एम्पायर बनाना। मैथ्यू का कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं था, पर डार्क वेब पर उसके कारनामों की एक लंबी फहरिस्त थी जो कि शायद किसी आतंकवादी या पेशेवर मुजरिम से भी भयानक थी। लक्स ने पकड़े जाने से पहले ही अपनी सिक्योरिटी का इंतजाम कर लिया था। उसके लैपटॉप और मोबाइल फोन में कुछ भी ऐसा नहीं था जो उसके खिलाफ सबूत बन सकता। पर मैथ्यू एक गलती कर गया। गिरफ्तारी के वक्त पुलिस को उसके लैपटॉप और मोबाइल में कुछ नहीं मिला सिवाय तीन फोटोज के। उसके फोन में तीन फोटोज थीं। दो पिक्चर्स तो मरे हुए बच्चों की थी और तीसरी पिक्चर में एक आदमी एक छह सात महीने के बच्चे के ऊपर खड़ा हुआ था।
इसके अलावा मैथ्यू ग्राहम ने कुछ वक्त पहले फोरशैन नाम की एक वेबसाइट पर किसी चैट में एक comment किया था कि वो ही लक्स है। ये सबूत उसे सजा दिलाने के लिए काफी थे। मैथ्यू एक बीमार प्रवृत्ति का लड़का था और उसके दिमाग में कुछ अलग ही ख्याल चलते थे। पुलिस की पूछताछ में उसने कहा कि वह खुद को एक फ्री स्पीच एक्टिविस्ट मानता है और वो चाहता है कि लोग उसे अपना आदर्श मानकर सही फ्रीडम को पहचाने। अपने खुद के दिमाग में वो एक मसीहा था। मैथ्यू ग्राहम ने तेरह गुनाहों को कबूल किया, जो कि उसने डार्क वेब पर नहीं असल दुनिया में किए थे। इनमें से एक गुनाह था, उसने एक रशियन आदमी को सिखाया था कि वो किस तरह से एक दो तीन साल के बच्चे को किडनैप करे, उसका रेप करे और फिर उसे मार दे। इसके अलावा उसने एक ब्रिटिश आदमी को सिखाया था कि वो कैसे एक डिसेबल्ड लड़की को अब्यूज करे। मैथ्यू ने बताया कि वो ब्रिटिश आदमी उस लड़की की बहुत केयर करता था, पर उसे वो अब्यूज करना चाहता था। पर सवाल ये उठता है कि मैथ्यू ने इन लोगों को ये सब क्यों सिखाया? मैथ्यू ऐसा इसलिए कर रहा था क्योंकि वो चाहता था कि वो जलील लोग जब उसकी सलाह मानकर इस घटियापन को अंजाम दें, तब वो उसकी वीडियो बनाए और मैथ्यू को भेज दें, जिन्हें मैथ्यू अपनी वेबसाइट पर अपलोड करे। मैं चाहूं तो आपको बहुत कुछ बता सकता हूं और भी वीडियोस दिखा सकता हूं, लोगों के कन्फेशन सुना सकता हूं, पर मैं कुछ नहीं करूंगा, क्योंकि ना तो मैं खुद ऐसा करना चाहूंगा और ना ही मैं ये चाहूंगा कि आप लोग इससे आगे बढ़ें। इस वीडियो की स्क्रिप्ट लिखते हुए मैं काफी डिस्टर्ब हो चुका हूं और शायद मेरा लोगों को देखने का नजरिया भी अब बदल चुका है, स्पेशली ये जानकर कि मार्शल और लिजल जैसे लोग शायद जल्दी ही खुले घूम रहे होंगे। डराने वाली बात यह है कि इस तरह के लोग हमारे आसपास ही रहते हैं और हमारे जैसे ही दिखते हैं। इनके पास बचने और एक दूसरे को बचाने के लिए दुनिया भर की नेटवर्किंग, पैसा और शायद उससे भी बड़े बड़े कॉन्टैक्ट्स हैं। और हम हम क्या कर सकते हैं? हम अपने बच्चों और परिवार के बाकी लोगों को इनसे बचा सकते हैं। मेरी बात मानिए, अपने छोटे बच्चों की तस्वीर इंटरनेट पर किसी भी प्लेटफॉर्म पर डालना बंद कर दीजिए और हमेशा ही उन पर कड़ी नजर रखिए। वो कहाँ आते जाते हैं, किससे बात करते हैं और किसके घर में जाते हैं, ये आपको पता होना चाहिए, ताकि किसी मुश्किल की घड़ी में आप उनकी मदद कर सकें। ये वीडियो क्रिएट करने के बाद अगर दुनिया आज ही खत्म हो जाए तो मुझे जरा भी फर्क नहीं पड़ेगा। कम से कम मुझे ये सुकून तो रहेगा कि वो हैवान किसी के भी बच्चों को नुकसान नहीं पहुंचा पाएंगे।